हेलो दोस्तों, आज हम बड़े साइज़ का bag बनाएँगे, जिसके लिए मैंने एक मीटर कॉटन का कपड़ा लिया है। कपड़े का एक पीस मैंने लिया है, जिसकी लंबाई लगभग साढ़े सोलह इंच है और इसकी चौड़ाई लगभग पंद्रह इंच है। ऐसे दो पीस हमें लेने हैं और पंद्रह इंच वाली साइड में हम ज़िप लगाएँगे। ज़िप भी पंद्रह इंच की है। ये देखिए सीधा साइड है, इसे अंदर की तरफ रखेंगे और इसके ऊपर हमें किनारे किनारे सिलाई कर लेनी है। देखिए ज़िप मैंने सिल ली है। अब मैं यहाँ पर मैं फ़ोम का यूज़ कर रही हूँ। फ़ोम के ऊपर आप किसी भी तरह का पुराना कपड़ा ले सकते हैं। मैं पुराना कॉटन का कपड़ा ले रही हूँ। अब इसे अंदर की तरफ रखेंगे, दोनों सीधे साइड लाइनिंग का भी और बैक के कपड़े का भी अंदर रहेगा। अब किनारे किनारे सिलाई कर लेंगे। तो देखिए ज़िप बीच में आ गई है, ऊपर कपड़ा है, नीचे फोम और लाइनिंग है। अब ज़िप के ठीक नीचे हमें सिलाई करनी है। यहाँ से यहाँ तक सिलाई करेंगे, उसके बाद लंबाई में सिलाई कर लेंगे। तो ये देखिए इस पर सिलाई चलाकर मैंने क्विल्टिंग कर ली और साइड से जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी कटिंग कर ली। अब जो दूसरा पीस है सेम साइज का, वो हमें ज़िप के दूसरे साइड रखना है। नीचे मैंने फोम और लाइनिंग रखी है। अब इन सब के साथ हमें एक एक ही साथ सिलाई लगा लेनी है। किनारे किनारे सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए दूसरी साइड भी ज़िप लग गई है। अब इसमें भी हम उसी तरीके से सिलाई कर लेंगे, कपड़े को क्विल्ट कर लेंगे। तो देखिए दोनों पीस रेडी हो गए हैं। अब यहाँ पर जितनी भी आपको बैक की चौड़ाई रखनी है, यहाँ से मैं सात इंच ले रही हूँ, तो साढ़े तीन इंच साढ़े तीन इंच दोनों साइड हमें निशान लगाकर बाकी साइड हमें नाप लेना है। और बैक के लिए हमें हैंडल भी बनाने हैं। तो चार इंच कपड़े की मैंने चौड़ाई ली है, बीच में करीब एक इंच की मैंने फ्यूज़ पेपर का पीस रखा है। आप इसकी जगह कोई भी कपड़ा या कोई भी shopping bag वगैरह ले सकते हैं। चालीस चालीस इंच की हमें दो बेल्ट बनानी है, दो स्ट्रैप हमें बनाने हैं। तो कपड़ा मैंने फोर इंटू फोर्टी लिया है। अब इसके ऊपर बराबर दूरी पर चार पांच सिलाइयाँ मैंने लगा ली है और ये दोनों हमारे स्ट्रैप तैयार हो गए हैं। और साइड स्ट्रिप भी मैंने बना ली है। साइड स्ट्रिप मैंने सात इंच चौड़ी बनाई है और इसकी लंबाई लगभग बयालीस इंच है, फोर्टी टू इंच इसकी लंबाई है। तो इसे बीच से फोल्ड करके देखेंगे बराबर दूरी पर हमें रखना है। इसका सेंटर बिल्कुल जिप के ठीक ऊपर आना चाहिए और दोनों साइड हमें एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है। लाइन हम इसलिए ड्रॉ कर रहे हैं कि जो बेल्ट हम लगाएंगे वो इसके ऊपर हमें इस लाइन के ऊपर नहीं लगाना है।
यहीं तक हमें बेल्ट की सिलाई करनी है। तो यहाँ से चार चार इंच की दूरी पर बेल्ट को मैंने रखा है। दूसरे साइड से भी चार इंच लेंगे और जो लाइन ऊपर हमने ड्रॉ की थी वहीं तक हमें सिलते हुए इसे सिलना है। नीचे से सिलाई करते हुए आएंगे और ऊपर नीचे तक इसे सिलाई कर लेंगे। दूसरे साइड भी इसी तरीके से हमें बेल्ट को रखना है, दोनों साइड से चार चार इंच छोड़कर, और जहाँ हमने लाइन ड्रॉ की वहीं तक सिलाई करेंगे। यहाँ पर दो तीन बार अच्छे से मजबूती से सिलाई कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने बेल्ट लगा ली है। साइड स्ट्रिप को नाप लेने का तरीका मैं आपको बता रही हूँ। देखिए जितनी भी चौड़ाई हमें रखनी है तो उतनी चौड़ाई की एक स्ट्रिप हमें बनानी है। इसका सेंटर यहाँ से मार्केट के दोनों साइड साढ़े तीन तीन इंच पर निशान लगा लेंगे। अगर आप आठ इंच की बना रहे हैं तो चार चार इंच दोनों साइड निशान लगा लेंगे और जो जगह बचेगी उसी के अनुसार से हमें इस स्ट्रिप को बनाना है। तो पहले दोनों साइड यहाँ पर रखकर मैं सिलाई कर लूँगी। तो देखिए दोनों सिल गया है। ये बेल्ट की चौड़ाई हो गई, ये सात इंच बेल्ट की चौड़ाई है और यहाँ से दूसरे साइड इसका मेज़रमेंट हम ले लेंगे। यहाँ से मेज़रमेंट लेंगे, जितनी लंबाई आएगी वो बेल्ट की लंबाई होगी। तो यहाँ पर लगभग फोर्टी टू इंच मैंने ली है, थोड़ा सा एक इंच लगभग एक्स्ट्रा मैंने लिया, फोर्टी वन इंच की लंबाई हो रही थी तो फोर्टी टू इंच हमें इसकी लंबाई लेनी है, क्योंकि सिलाई में कभी-कभी कपड़ा घट भी सकता है, तो एक्स्ट्रा लेंगे तो बाद में कटिंग कर सकते हैं। और जब bag की हम क्विल्टिंग करते हैं कपड़े की तो थोड़ा सा कपड़ा कम हो जाता है, जैसे कि अगर आपने पंद्रह इंच का कपड़ा लिया तो क्विल्टिंग के बाद थोड़ा सा ये कम हो जाता है। अब चारों साइड से, तीनों साइड से इसकी हम सिलाई कर लेंगे। इस bag को बनाना बहुत आसान है, इसमें आप ब्लैंकेट वगैरह भी रख सकते हैं, कपड़े स्टोर करके रख सकते हैं। अब जो दूसरी साइड का पार्ट है उसे भी मिलाकर हम सिलाई कर लेंगे और हमारा ये सुंदर सा bag बनकर तैयार हो गया। तो देखिए bag बन गया। आप चाहे तो जो खुली हुई सिलाई है इसके ऊपर कपड़े की पाइपिंग लगा सकते हैं। अब इसे खोलकर सीधा कर लेंगे। इसमें काफ़ी सारा सामान आप रख सकते हैं, बड़े साइज़ का bag है। तो देखिए कितना सुंदर bag और कितनी जल्दी तैयार हो गया है। तो ये था आज का वीडियो। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।